अर्मान के सामने आया आलिया और रन्विजे की रिष्टे का सच क्या आस्मा पता लगा पाएगी रन्विजे और अर्मान की मा का सच सो हलो दोस्तो मैं हूँ कुछी सिंग और आप सभी का स्वागत करती हो हमारे चानल पर उड़ार या सीरिल में वला लें आप पर एक एक साइटिंग ट्रैक देखने को मिल रहा है जापर हम देखते की वही रन्विजे ने फाइनली अपनी दिल की बात कह दी आल्या को जी हां वो बात हो चुकी है जिसका आप सभी को बेस सबरी से इंतजार था वो घड़ी आ चुकी है आपके पास की दिन तक का वक्त आपको सब को पाच सच पता नहीं होगा पर आपने नहीं बचा है मैं बचा दोगा अला ताच के पेपर अधर पास जहां पर फानिली हम रनविजय और आल्या की केमेस्ट्री देखने को मिलेगी हमें और यहां पर हम देखते कि वहाई अल्या जो है वो काफी जादा फ्रस्टेट हो जाती अपनी इस लाइफ से राजा की पागलपन से और खुशी को लेकर और सभी करपरिवार को टेंशन को लेकर यहां पर आलिया जो है वो काफे जादा फ्रस्टेट हो चुकी है आपको सब को आज सच बताना ही होगा और अगर आपने नहीं बचा है मैं बचा जूँका रिख लोख ऑनरा फ़ी है । फंट इसक अर आलीा जो है वह कोशिश करने वाली होती लेकिन इसी बीच राया जहा है लेकिन इसी बीच वह सही मौके पर पहुँचकर आला कि जान बचा लेता है लेकिन यहां पर आल्या जो है वो अपनी दिल की बात बताता है वो कहता है कि मैं तुम्हारी केर करता हूँ और फाइनली रनविजय जो है यहां पर आल्या को अपनी दिल की बात कहेगा वो कहेगा कि भई मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे बारे में सोचता हूँ आज मेरा competition है यहाँ पर अर्मान को मैने धोका दे दिया मतलब अर्मान को competition है उसने मुझपर इतना ऐसान किया मुझपर इतना विश्वास किया और आज मैंने उनका विश्वास तोड़ दिया और मैं तुम्हें बचाने के लिए यहाँ रुख गया नाकी competition पर गया इसब ये रनविजय जो है वो आलिया को बताएगा और यहाँ पर रनविजय जो है आलिया को I love you भी कह देगा और आने वाले पिसोड में हमें ये भी देखने को मिलेगा कि रनविजय को आलिया जो है वो एकसेप्ट कर लेती है और दोनों को गले मिलते वे भी देखा जाता है इसी बीच एक और exciting track आने वाला जहांपर हम देखेंगे कि बहुत जल्द अर्मान और आस्मा के सामने ये सच आने वाला है कि रन्विजय जो है वो अर्मान का सगा भाई है और रन्विजय और अर्मान की मां का सच जो है वो सबी घरवालों के सामने भी आ जाएगा तो दोस्तों कि आप भी मेरे तरह आने वाले track के लिए excited हैं तो यह हमें comment section में ज़रूर बताएं और ऐज़े ही update के लिए बने रहे हमारे channel के साथ